नमस्कार, मैं संदीप शर्मा और आप देख रहे हैं City Tehelka. और इस वक्त देश की सबसे बड़ी खबर के साथ हम आपको LIVE तस्वीरें दिखा रहे हैं Panipat की अनाज मंडी से। और 700 से ऊपर किसानों की शहादत के बाद आखिरकार सरकार को झुकना पड़ा। जी हां, आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश को संबोधन किया था और पूरे देश और किसानों से माफी मांगते हुए उन्होंने जो तीनों कृषि कानून सरकार ने लागू किए थे उनको वापस करने का ऐलान कर दिया है। और उन्होंने कहा है कि एक वर्ग था, हालांकि किसानों के हक में हम लोग ये कानून लेके आए थे, लेकिन कुछ लोगों को हम नहीं समझा पाए, जिसके चलते लगातार सरकार को विरोध का सामना करना पड़ा। और कई जगह, कई स्टेट के अंदर उपचुनाव भी थे, उसको लेकर भी सरकार की किरकिरी हुई और मात जो लोगों के द्वारा दी गई, वोटरों के द्वारा दी गई। तो शायद इसको ऐसे भी देखा जा रहा है कि हो सकता है कि उत्तर प्रदेश में चुनाव है, अगले साल पंजाब में चुनाव है, हो सकता है कि सरकार इसी दबाव को लेकर के कि भाई लगातार सरकार का विरोध होता चला जा रहा है, इसी कारण में इनको कृषि कानून वापस सरकार को लेना पड़ा। अनाज मंडी Panipat जो किसान आप देख पा रहे हैं कि, कि किसान किस तरह के क्या सोचते हैं, धन्यवाद करते हैं। लेकिन बड़ी खबर के साथ कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करीब एक साल के बाद किसानों के ऊपर कुछ बोला है उन्होंने और 700 किसानों की शहादत चली गई, आ, दी गई उनकी। कई सारे किसान थे, लाठीचार्ज भी उनके ऊपर हुआ, कईयों की हिंसा में मौत हो गई, तो किसी की कोरोना से तो किसी की झड़प के कारण। लेकिन इसी बीच में हम किसानों से जान लेते हैं कि कहां से आए और कैसे इस फैसले को देखते हो।
हाँ भाई, मेरा नाम जसमेर सिंह, गांव नौलथा, जिला Panipat. हम अब मंडी में आए, हमारे को समाचार मिला, बड़ी मंडी में खुशी की लहर दौड़ रही है, सभी किसान खुश हैं। एक साल के अंदर जो किसानों ने दर्द झेला है, आज हम उस खुशी का आनंद ले रहे हैं भाई। हैं, हमारे किसानों ने शहादत दी, कभी अलगाववादी कह रहे थे, कभी माओवादी कह रहे थे, किसानों को बदनाम करने का काम कर रही थी ये सरकार। आज किसानों की मेहनत रंग लाई है और उस किसानों को हम धन्यवाद करते हैं जो दिन रात चौबीसों घंटे सड़कों पर, सर्दी में, बारिश में, हैं, उन्होंने किसानों की लड़ाई लड़ी। उन सभी किसानों का हम तहे दिल से स्वागत करते हैं। और सरकार देर से जागी, वो भला है, हैं, हम खुशी का इजहार करते हैं। किसानों के चेहरे पर बड़ी खुशहाली है, शाम को बम पटाखे छुटाएंगे, हैं, और बड़ा आनंद लेंगे।
क्या लगता है कि सरकार की हार हुई है इसमें किसानों की जीत?
बिल्कुल जी बिल्कुल। पंजाब में अब election है, यूपी में election है, उधर से अमरिंदर सिंह ने कांग्रेस से किसान विरोधी उसमें अलग हो गए। अब ये झुकाव बड़ा होया, उपचुनाव थे, काफी झटका लगा, फीडबैक लिया इन्होंने, है किसानों का देखा भाई माहौल किसान खुश नहीं है, इस वजह से आज सभी किसानों का बड़ी भारी जीत है ये।
और जो किसान उनसे जान लेते क्या से इस फैसले को मानते हो आप?
हम इस फैसले को अच्छा मानते हैं और मोदी जी का धन्यवाद करते हैं। उन्होंने ये अपना कृषि कानून वापसी ले लिए और हमारा ठीक हो गया काम। बस।
धान बेचने की फसल ठीक ठाक बिक रही है या नहीं?
हाँ, फसल ठीक बिक रही है।
कुछ और यूथ हैं, नौजवान किसान हैं, इनसे भी जान लेते हैं कि कैसे किस इस फैसले को कैसे देखते हो?
बहुत बड़ी खुशी की बात है जो हमारे मोदी से सरकार ने ये फैसला वापस लिया, किसान सभी खुश हैं।
अरे मंडी में हूँ भाई,
जीरी बहुत भाव अच्छे बिक रही है।
तीनों कृषि कानून वापस लेने पड़े सरकार को।
फिर भी जीरी नहीं बेचूं
वो तो सरकार ही जानते हैं, लेकिन किसान की बहुत बड़ी खुशी की बात है आज।
ये बात मैं आ जाऊंगा।
तो देख पा रहे हैं LIVE तस्वीरें Panipat के अनाज मंडी से, जहां पर किसान ये जैसा बता रहे हैं कि शाम को पटाखे भी, दिवाली इनकी काली दिवाली मनी थी, किसान बॉर्डरों पर बैठे थे, लेकिन इनकी आज दिवाली मनने जा रही है और उन्होंने कहा कि शाम के टाइम बम पटाखे भी छोड़े जाएंगे और अच्छी खुशी की लहर धन्यवाद करते हुए सरकार का नजर आ रहे हैं। और हालांकि करीब एक साल लगा इनको संघर्ष करते हुए, तमाम बॉर्डरों पर लगातार किसान विरोध करते रहे। लखीमपुर खीरी की बात हो, कैमला की घटना हो, हर जगह से विरोध का सामना हालांकि सरकार को करना पड़ा था। और इसी बीच एक साल के बाद आखिरकार, और यह भी एक रिकॉर्ड रहा है कि मोदी सरकार जब से आई है 2014 से, उससे पहले जो प्रधानमंत्री 15 साल तक गुजरात के मुख्यमंत्री रहे, उन्होंने जो कानून लागू कर दिया उससे पीछे नहीं हटे, वो लागू ही रहा। लेकिन ये पहला ऐसा कानून है जिसको सरकार को वापस लेने का ऐलान करना पड़ा। तमाम तस्वीरें आप देख पा रहे हैं City Tehelka के माध्यम से कि Panipat जो किसानों ने अलग-अलग राय दी, और लोग हैं जो उनसे भी जान लेते हैं। किसान हो, किसान हो, तीन कृषि कानून लेने का ऐलान कर दिया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, कैसे बोल दिया, ऐलान कर दिया कि भाई अब ये सेशन आएगा, जो सर्दी का सेशन आने वाला अगले महीने में, उसमें हम लोग वापस ले लेंगे, लेकिन आज ऐलान कर दिया गया, उन्होंने संबोधन दिया है।
वापिस ले लिए? अच्छा, अभी लिया तो नहीं है ना, अभी लिया नहीं, ऐलान किया है, लेंगे तब देखा जाएगा।
हाँ, हम्म,
अभी तो कोई संतुष्टि नहीं है।
अच्छा अच्छा, बात पे भरोसा नहीं है।
हाँ, नहीं अभी भरोसा नहीं है, इतने दिन लटका के अब वापस ले रहे हैं, भरोसा नहीं है अभी, वापिस हो जाएगा तभी बात बनेगी।
अच्छा, चलिए, और कुछ किसान हैं उनसे भी जान लेते हैं। हालांकि इनका ये कहना है कि लिया है, ऐलान कर दिया है इन्होंने, ये अच्छी बात है, लेकिन जब वापस हो जाएगा तब की तब देखेंगे, लेकिन अभी भरोसा इन्होंने बताया कि अभी भरोसा नहीं है। और किसान हैं यहाँ पर अखबार पढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तो उन्होंने कहा दिया कि तीनों कृषि कानून वापस लेंगे हम, माफी मांगी किसानों पर, देश पे।
वह तो मांगी, हम तो जब मानेंगे जब लिखित रूप में होंगे, जब वापिस मानेंगे।
अच्छा
अभी विश्वास नहीं हमने प्रधानमंत्री पर, इसलिए हम यहीं बैठे रहेंगे।
अच्छा,
हाँ।
आप कैसे देखते हो इसको? हाँ बताओ।
अरे कह दे जो कुछ कहना तने को, हम तो जब मानेंगे जब विश्वास करेंगे।
ठीक है, धन्यवाद करते हो या कैसे, क्या बताओ आप? अच्छा,
मैं बोल दिया बुढ़े ने और।
चलिए चलिए चलिए। और लोग कुछ साथी हैं उस तरफ, किसान अपनी फसलों को लेकर के आए हैं, उनसे भी जान लेते हैं। और एक राष्ट्र वो गुरु नानक प्रकाश पर्व था, पवित्र दिन मानते हुए प्रधानमंत्री ने इस दिन ऐलान किया। प्रधानमंत्री ने तीनों कृषि कानून वापस लेने का ऐलान कर दिया है कि भाई हम जो विंटर सेशन आएगा अभी पार्लियामेंट का, उसमें हम लोग अपने कानूनों को रद्द कर देंगे पार्लियामेंट सेशन में। कैसे देखते हैं आप इसको? आखिरकार एक साल के बाद सरकार को झुकना पड़ा, वापस ले रही है सरकार।
ये उनसे बात कर, वो इनके बारे में माना नहीं ज्ञान इनके बारे में नहीं भाई।
नहीं पता। तो धान ले गए गए। तीन कृषि कानूनों का पता था भाई, लोग किसान विरोध कर रहे थे, एक साल हो गए। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश को संबोधन करा है, भाषण दिया है, उन्होंने कहा कि भाई तीनों कृषि कानून हम लोग वापस करने का फैसला ले चुके हैं और जब पार्लियामेंट सेशन होगा इसमें हम लोग कानून बना करके जो वापस जो कानून लागू किया था उसको हम लोग वापस ले लेंगे। कैसे देखते हो, गलत मानते हो या कैसे, क्या है? एक साल के बाद आखिरकार सरकार को झुकना पड़ा।
हम तो ठीक मानना जी जी पब्लिक की मान रहे हैं बढ़िया काम।
हम्म, संघर्ष आपका काम आया,
हाँ हाँ जी।
हम यहाँ आज
आप बताइए।
बिल्कुल काम आ गया संघर्ष और किसानों के हक में सही फैसला लिया।
हम्म,
लिखित रूप में चाहिए भाई साहब, वो, वो लिखित रूप में चाहिए, उन्हें बकवास करने में उसमें कोई फायदा नहीं है। जिम्मेदार भी उधर के दुखी सुखी हो रहे, कभी तो ये बहा देता है, कभी डाउन करता है।
हम्म,
और माननी तो पड़ेगी, ये भी नहीं मानेंगे, दस दिन पीछा मानेंगे, लेखक रूप में चाहिएगा।
election भी है
हाँ, election भी आ गया, election में भी हंगा लाओगे बीजेपी सरकार ने हराने की पूरी कोशिश करेंगे, जो नहीं हमारी मांग मांगेंगे तो। हाँ।
और कुछ यूथ है, इनसे जानेंगे। धान लेके आए हो आप?
ना जी, मैं धान नहीं लेकर आ रहा, धान तो यही लेकर आ रहे।
अच्छा, कैसे समझते हैं इस कानून?
रद्द तो होने चाहिए जी कानून, लिखित रूप में होने चाहिए। बिना वैसे तो फिर ये कर देंगे, जैसे आश्वासन देते हैं फिर चालू कर देते हैं, नहीं मानते। लिखित रूप में होना चाहिए जी इसका जमाना।
ठीक है, तो तमाम तस्वीरें और अलग अलग किसानों की आपने राय देखी, सुनी, और आप भी क्या सोचते हैं इस सरकार का जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आज ऐलान था, इसको किस तरह से देखते हैं, वो अपने कमेंट बॉक्स में जरूर साझा करें। तमाम जितने भी दर्शक हमारे साथ जुड़े थे उनका बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार।
Thank you.